अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को KNOWLEDGE 4 INDIAN। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Aldigesic-SP मेडिसिन के बारे में। इस मेडिसिन के या फिर इस टैबलेट के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में आपको दूंगा। तो सबसे पहले हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो ये जो है एक सौ पंद्रह रुपये में एक स्ट्रिप आती है जिसके अंदर आपको दस टैबलेट मिलेंगी। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। और ये जो है Alkem lab वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, आपने नाम सुना होगा। और इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो इसको जो है जो भी एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको आसानी से खरीद सकते हो और इसको डॉक्टर की सलाह से लें तो बेहतर रहेगा। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इस Aldigesic-SP में क्या-क्या है या किन से ये जो है टैबलेट मेडिसिन बनाई गई है। अब इसमें है Aceclofenac जो कि हंड्रेड एम जी में रहेगा। इसके अलावा है इसमें Paracetamol जो कि three twenty five M G में रहेगा। इसके अलावा इसमें है Serratiopeptidase जो कि टेन एम जी में रहेगा। तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन से जो है ये Aldigesic-SP मेडिसिन बनाई गई है। अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करें तो किसी भी प्रकार का दर्द हो, ये जो मेडिसिन है मेनली दर्द के लिए बनाई गई है। तो किसी भी प्रकार का दर्द हो उसमें जो है काफ़ी जो है यूज़फुल मेडिसिन है ये। अब देखिए दर्द के साथ होता क्या है कि हमको सूजन भी आ जाती है, स्वेलिंग भी आ जाती है, तो उसमें काफ़ी अच्छी तरीके से काम करती है, आपका दर्द भी ख़त्म करेगी और आपको जो सूजन है उसको भी जो है कम करेगी या फिर ख़त्म करेगी। अब जैसे कि मसल्स पेन होता है उसमें आप ले सकते हो, आपके जोड़ों में दर्द होता है उसमें ले सकते हो, या फिर आपकी कोई सर्जरी हुई थी, कोई भी ऑपरेशन हुआ था तो उसके बाद आपने देखा होगा कि काफ़ी दर्द रहता है, तो उस कंडीशन में भी कई डॉक्टर इसको देते हैं। अब इसके अलावा जैसे कि कमर में दर्द है, गर्दन में दर्द है, अर्थराइटिस गठिया के कारण जो दर्द होता है उसमें भी आप जो है इसको ले सकते हो। अब स्पॉन्डिलाइटिस जो होता है उसमें भी दर्द होता है तो उसमें भी यूज़फुल है। दांतों के दर्द में भी जो है ये काम करती है Aldigesic-SP Tablet. अब हाथ पैरों में दर्द होता है और कई बार आपने देखा होगा हाथ पैरों में दर्द के साथ सूजन भी आ जाती है। कई बार हम बहुत ज़्यादा काम कर लेते हैं तो हाथों में दर्द होता है और उस कारण देखा होगा आपने सूजन भी आ जाती है, तो उसमें काफ़ी अच्छी मेडिसिन ये आपके लिए हो सकती है। और देखिए ये फीवर के लिए भी काफ़ी अच्छी है क्योंकि इसमें Paracetamol है जो कि three twenty five M G में है। मतलब अगर आपको दर्द के साथ हल्का फुल्का फीवर भी है, बुखार भी है, तो उसमें भी जो है ये मेडिसिन या फिर हम बोलूँ ये टैबलेट काम करेगी। तो इधर मैंने इसके फ़ायदे के बारे में बता दिए हैं और मेनली जो है ये दर्द के लिए बनाई गई है। अब देखिए नसों का जो दर्द होता है उसमें काम करेगी कि नहीं, ये आपके मन में जो है डाउट आ रहा होगा। तो देखिए नसों के दर्द में उतना अच्छी तरीके से काम नहीं करेगी क्योंकि ये नसों के दर्द के लिए नहीं है, हालांकि थोड़ा बहुत ज़रूर काम करेगी और वो डिपेंड भी करता है पर्सन टू पर्सन। अब हम डोज के बारे में बात करते हैं तो देखिए एक टैबलेट आपको सुबह लेना है और एक टैबलेट शाम को लेना है और इसको जो है आप खाना खाने के बाद लें और सिंपल पानी के साथ ले सकते हैं, दूध के साथ भी ले सकते हैं या फिर जूस के साथ भी ले सकते हैं।
तो इधर मैं बोलना चाहूँगा, अगर आपको ज़्यादा दर्द नहीं है तो एक दिन में केवल एक ही टैबलेट लीजिए। दर्द के अनुसार जो है डोज डिसाइड होते हैं, लेकिन मैक्सिमम दो बार से ज़्यादा नहीं लेना है या फिर आपको डॉक्टर से सलाह करनी है। और ये जो है मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए ये मेडिसिन नहीं है। और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को भी बिना गायनेकोलॉजिस्ट से सलाह करे बिना इस मेडिसिन को नहीं लेना है। अब हम साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट में जैसे कि नोजिया आपको हो सकता है, उल्टी जैसा लग सकता है, या फिर उल्टी हो सकती है, पेट खराब हो सकता है, सीने में जलन हो सकती है, या फिर ऐसा भी हो सकता है इसको खाने के बाद आपको नींद आए। तो इस कंडीशन में आपको जो है ड्राइव वगैरह नहीं करना है, गाड़ी वगैरह नहीं चलाना है। अब इसके अलावा अगर आपको किडनी की बीमारी है या फिर लीवर की बीमारी है तो उसमें भी नहीं लेना है, लेना है तो डॉक्टर की सलाह से। अब इसके अलावा कोई दूसरी मेडिसिन आप खा रहे हैं, pain killer, कोई दर्द की मेडिसिन ले रहे हैं तो उसके साथ इसको ले सकते हैं नहीं। अगर आप बहुत सारी pain killer खाते हो ना तो इससे आपको बहुत नुकसान हो सकता है आपके लीवर और किडनी में, तो आपको बहुत सारी pain killer नहीं लेना है, कोई भी एक pain killer लें या फिर डॉक्टर से सलाह करें। हाँ ये ज़रूर है अगर आपकी कोई दूसरी मेडिसिन चल रही है, एंटीबायोटिक हो कोई भी, तो उसके साथ ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपके दर्द पर, आपकी बीमारी पर। हालांकि पाँच दिन में जो है नॉर्मल डोज होते हैं, पाँच दिन में आपका जो भी दर्द है वो ख़त्म हो जाता है। वो लंबे समय तक नहीं लेना है, लंबे समय तक लेना है तो डॉक्टर की सलाह से, क्योंकि जो दर्द की दवाई होती है उनको लंबे समय तक नहीं लिया जाता है। अब रिजल्ट देखिए, रिजल्ट आपको पहले दिन से मिल जाएगा। आप जैसे ही पहले दिन लोगे ना तो आपको काफ़ी आराम मिलेगा और कई लोगों का जो है तीन दिन में ही दर्द खत्म हो जाता है। वो डिपेंड करता है कि आपको कितना दर्द है, कहाँ पर दर्द है। अब देखिए कुछ मैं एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये मेडिसिन लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है और समय पे मेडिसिन खाना है, समय पे नाश्ता करना है, समय पर सोना है, समय पर खाना खाना है। इसके अलावा जो है हेल्दी डाइट लेना है और थोड़ा सा पानी ज़्यादा पीजिए। ऐसा हो सकता है कि इस मेडिसिन को लेने के बाद आपका थोड़ा मुंह सूख सकता है, ड्राइनेस रह सकती है, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा पानी ज़्यादा पीजिए। और साथ में अगर आप कोई मल्टीविटामिन या बी कॉम्प्लेक्स की मेडिसिन ले सकते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है इसके साथ। तो ये मेरी कुछ एडवाइस थी, अगर आप फॉलो करोगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। इधर मैंने जो है ये Aldigesic-SP मेडिसिन या फिर इस टैबलेट के बारे में काफ़ी कुछ बता दिया है। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है और अभी कोई डाउट है तो कमेंट द्वारा मुझसे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.